दोस्तों, आज आप देखेंगे कि हर तरह के आसन हमारी सोसाइटी में हो रहे हैं। अभी हम देखते हैं कि वृक्षासन किया है मैडम ने और इससे हाइट भी बढ़ती है और बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और मैडम मैडम देखिए क्या कर रही हैं, ये स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज कर रही हैं। इससे जो है, इससे भी हाइट बढ़ती है और हाथों में काफ़ी खिंचाव आ जाता है। जैसे चाइना में बोलते हैं स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज, तो ये हो रही है। और मैडम क्या कर रही हैं, मैडम कर रही हैं भुजंग आसन। हमारे हाथ हमेशा मजबूत होने चाहिए, तो भुजंग आसन हमारे लिए बहुत ही अच्छा होता है। और मैडम मैडम क्या कर रही हैं, कपाल भाती कर रही हैं। वैसे सब लोग बैठ के करते हैं, लेकिन मैडम क्योंकि पैरों से थोड़ा सा दिक्कत है इसलिए खड़े खड़े होके करती हैं। और मैडम क्या कर रही हैं, अरे या बहुत ही अच्छ-, अच्छी एक्सरसाइज है ये। तकरीबन, अ, स्टॉप बैठना और खड़ा होना होता है। इसको अगर जो हम 10 से 15 बार कर लें तो वेट लॉस में काफ़ी फ़ायदा होता है। अभी ये मैडम भी अपनी हाइट बढ़ाने के लिए जो है अपने इससे स्ट्रेस लेवल भी काफ़ी कम होता है और बैलेंस करना पड़ता है। और मैडम कर रही हैं अनुलोम विलोम, क्योंकि हमें ब्लड में ऑक्सीजन का सर्कुलेशन प्रॉपर होना चाहिए, ऑक्सीजन प्रॉपर होना चाहिए, तो अनुलोम विलोम को भी हमें कोशिश करनी चाहिए 3 से 4 मिनट तक लगातार करते रहें। और मैडम भी मेरे ख्याल से हाइट बढ़ाने वाले काफ़ी लोग हैं, वो भी हाइट और फोकस कर रही हैं कंसंट्रेशन के ऊपर। अरे वाह, चक्की, ये जो हम चक्की पहले घर में पीसा करते थे, अब मुझे ये नहीं पता कि चक्की क्लॉकवाइज चलती है एंटी क्लॉकवाइज, बट यहाँ पे क्लॉकवाइज चक्की चल रही है, जो कि कमर को, बेली फैट को कम करने के लिए बहुत अच्छा है। अरे और मैडम भी हमारी जो है कमर को कम करने के लिए घुमा रही हैं पेट को। इसको 25 बार क्लॉकवाइज और 25 बार एंटी क्लॉकवाइज करना होता है। और, अ, मैडम अरे ये क्या कर रही हैं, ये एक्यूप्रेशर कर रही हैं। ये एक बहुत ही अच्छी डिवाइस है, इससे जो है सारे बॉडी के पार्ट जो है हाथ की नसें सारी दब जाती हैं और इससे बीपी काफ़ी कंट्रोल होता है। और मैडम क्या कर रही हैं, तिको तिकोनासन टाइप ही रहता है। इससे क्या होता है, हाइट काफ़ी बढ़ती है और जो है कमर काफ़ी लचीली हो जाती है। और मैडम, मैडम कर रही हैं शीतली। जैसा हम सब जानते हैं कि अभी गर्मी हो रही है, अगर जो हम शीतली करते हैं तो उससे क्या होता है कि हमारी बॉडी में ठंडी हवा जाती है कंडेंस होके। और कहते हैं कि अगर जो हम रेगिस्तान में हैं और जहाँ पानी की समस्या है वहाँ शीतली कर लें तो आपको पानी की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। और मैडम कर रही हैं, ताली बजा रही हैं, जिससे जो कि एक्यूप्रेशर का पार्ट है, हमारे पूजा में भी हम ताली बजाते हैं। इससे क्या होता है, हमारे सारे पॉइंट्स जो है, हाथ के खुल जाते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा है। और ये मैडम कर रही हैं पीटी, जो कि बहुत ही फिजिकल एक्टिविटी इससे काफ़ी होती है और जो कैलोरी बर्न करने के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। और ये मैडम एक नया नया ही मुझे आसन दिख रहा है। इसमें ऐसा लग रहा है कि जैसे वो दूध भी लो रही हैं तो ऐसा लगता है आप हरियाणा से हैं तो अच्छा है। तो दूध मक्खन के लिए हम कब आएँ ज़रूर बताना। तो देखिए इस तरह से सोसाइटी में सब सब लेडीज़ बहुत ही सुंदर से अपनी एक्सरसाइज कर रही हैं और अभी इन्होंने डांस किया था, अब ये डांस कर रही हैं। वाह, ये तो अमेजिंग, ये तो मैंने लाइफ में पहली बार डांस देखा है। इससे तो काफ़ी कैलोरीज बर्न हो जाती हैं। ये पूछना पड़ेगा ये डांस कहाँ से सीखा, क्योंकि इसका हो सकता है कि हमें पेटेंट भी कराना पड़े। तो बहुत ही सुंदर डांस कर रही हैं। धन्यवाद।